Nowadays it's very common, lot of weddings are happening, intercaste wedding, culture भी डिफरेंट हैं, कई बार कंट्रीज़ भी डिफरेंट हैं, तो इस तरह की बहुत सारी वेडिंग्स हो रही हैं और दोनों ही साइड के लोग चाहते हैं कि किसी का भी जो इम्पोर्टेंट रिचुअल है या जो tradition है वो मिस ना हो। तो किस तरह से प्लान करें कि हम सारे tradition, सारे rituals कर भी लें। और आजकल डेस्टिनेशन वेडिंग में दो या तीन दिन का टाइम होता है, उसमें आपको सारा कुछ करना है और आपके गेस्ट भी एंटरटेन हो और सारी चीज़ें बहुत सिस्टमेटिक और प्रॉपरली मैनेज हो। इसीलिए I thought to start a wedding tradition series, जिसमें एक एक करके uh, कई सारे ट्रेडिशंस डिस्कस करेंगे। Firstly through this video I would like to welcome you all to the wonderful and vibrant world of Punjabi wedding. इस वीडियो में हम एक एक करके वो सारे rituals जो Important ceremonies है पंजाबी वेडिंग में वो हम डिस्कस करेंगे। हम लोग बहुत सालों से वेडिंग ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, हम लोगों ने बहुत सारी पंजाबी वेडिंग भी ऑर्गेनाइज कराई है। तो मैंने देखा है कि कुछ कुछ चीज़ें तो हर वेडिंग में कस्टमाइज होती है जो कि अपनी कन्वीनियंस से लोगों ने कर ली है या करते हैं, बट बहुत सारी चीज़ें जो बहुत कॉमन है, जो मोस्टली सारी वेडिंग में देखने को मिलती है, वो डिस्कस करेंगे एक एक करके, जिससे कि आप लोग की वो इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस ना हो। सबसे पहले रोका एंड Thaka CEREMONY. रोका CEREMONY ये मोस्टली सब जगह होता है कि जब आपका वेडिंग फिक्स हो गया है तो bride की फैमिली जाती है groom के घर में एक शगुन लेके, शगुन में स्वीट्स भी हो सकती है, गिफ्ट हैं, फ्रूट्स हैं, वो लेके जाती है। और रोका CEREMONY जैसे नाम से पता लगता है कि रोक देना means we have to stop the search, तो ये होती है रोका CEREMONY. और वही जब groom की फैमिली bride के घर पे जाती है शगुन लेके, तो हम उसको Thaka CEREMONY कहते हैं पंजाबी वेडिंग में। और रोका CEREMONY ये आपका एक लो की अफेयर है, इसमें सिर्फ क्लोजेस्ट फैमिली मेम्बर्स जो होते हैं वही रहते हैं और यूजुअली वो ज़्यादा लोगों को इनवाइट नहीं करा जाता है। उसके बाद ENGAGEMENT, रिंग CEREMONY या सगाई, ये एक आपका ऑफिशियली अनाउंसमेंट होता है, सारे आपके जितने रिलेटिव्स हैं उनको बुलाकर फिर रिंग्स एक्सचेंज करना, केक कटिंग करना, ये सारा, तो इसको हम बोलते हैं रिंग CEREMONY या सगाई या ENGAGEMENT। फिर chunri ceremony, chunri ceremony में groom की फैमिली bride के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स, क्लोथ्स सब लेके आती है और जब सबसे इंपॉर्टेंट है वो है रेड चुन्नी, जो कि वो bride को मदर इन लॉ चुनरी उड़ाती है और it's just to welcome her कि अपने डॉटर इन लॉ को वो welcome करती है। तो इस तरह से ये chunri ceremony होती है। फिर ये आपका ENGAGEMENT या रिंग CEREMONY के ही साथ most of the time club हो जाता है। इसके बाद mehndi ceremony which is common everywhere. यहाँ पे आपकी bride की मेहंदी लग रही है, गेस्ट की फैमिली की मेहंदी लग रही है, साथ में बहुत सारा आपका ढोल डांस ये सब चल रहा है। और हम पंजाबी वेडिंग की बात कर रहे हैं तो आप मान के चलिए कि हम जितने भी फंक्शंस या सेलिब्रेशंस कर रहे हैं सब में डांस आपका प्रायोरिटी पे है, जो भी ढोल और डांस वो आपका हर इवेंट में होना है। और क्योंकि हम डेस्टिनेशन वेडिंग की बात कर रहे हैं तो हमको दो दिन में ही सब कुछ करना है, तो आपका डे वन यही सारा आपका रिंग CEREMONY हो गई, chunri ceremony हो गई, फिर आपका मेहंदी और संगीत पैरेलल में चलेगा। संगीत एक म्यूज़िकल इवनिंग जिसमें दोनों साइड के लोग डांस प्रिपेयर कर रहे हैं, फिर परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये चलेगा। और सबसे इंटरेस्टिंग है जो पंजाबी वेडिंग में वो है आपका Jaago night. Jaago night जैसे नाम से पता लग रहा है कि जागना है, रात भर खूब धूम धड़ाका करना है। ट्रेडिशनली ये आपका होम टाउन या विलेजेस में हुआ करता था पहले, बट अब आप जहाँ पे इवेंट कर रहे हैं हम वहाँ भी ऑर्गेनाइज इसको कर सकते हैं। जो भी मामी लोग हैं वो लोग इसमें एक आपका एक कॉपर वेसल डेकोरेटेड सा जो घड़ा या वेसल रहता है उसको कैरी करती हैं, उसमें दिया रखा जाता है, दिया जलता है और साथ में और लेडीज़ होती हैं जो स्टिक ली होती हैं, उसमें बेल्स लगी होती हैं और सब लोग खूब डांस करते हैं। फिर वो जब वेन्यू में आते हैं जहाँ पे मेन इवेंट हमारा चल रहा है, वहाँ पे एक एक करके सारी लेडीज़ उसको रखती हैं अपने सर पर और सब लोग खूब डांस करते हैं, खूब ढोल बजता है और इसमें बहुत लेट तक ये चलता है। इससे ये जो tradition है इसका, ये तो ओवरनाइट का है, बट आप जब तक कर सकते हैं तब तक सारे लोग डांस करते हैं और बहुत मज़ा आता है इसमें। तो ये आप देख लीजिए ये आपके लिए कन्वीनियंट है या नहीं। वैसे तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि संगीत इवेंट हम ऑलरेडी कर रहे हैं, बट ये थोड़ा सा इसको एक tradition को दिखाएंगे वहाँ पे तो अच्छा लगेगा। अब डे टू वेडिंग वाले दिन सबसे पहले शुरुआत होती है एक पूजा से। उसके बाद पंडित जी दोनों साइड bride का भी और groom के भी एक धागा बांधते हैं जिसको हम mouli बोलते हैं। और mouli it's a sacred thread जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसमें कौड़ी है, छोटा सा नाइफ, हाथी का दांत, ये सब चीज़ें होती हैं उस पर। तो वो bride के भी बनता है और वो groom के भी बनता है। It's symbol of good luck. कंगना बनने के बाद bride साइड में Chura ceremony होती है। Chura ceremony जिसमें uh, मामा जो हैं वो चूड़ा लेके आते हैं, फिर उसको दूध में रखा जाता है, उसको प्योर करा जाता है और उसके बाद उसको bride को पहनाया जाता है। And bride is not suppose to see that chura. Chura ceremony के बाद भी उसको शाम तक वो चूड़ा नहीं देखना होता है, रेडी होने से पहले तक नहीं देखना होता है, इसीलिए उस चूड़े को भी कवर्ड करके रखा जाता है। And following the chura ceremony, bride sister friends they tie the kalira on her wrist. और उसके बाद ये कलीरा जो है आपका अम्ब्रेला शेप्ड होगा, सबने ही देखा होगा आप लोगों ने। bride होती है वो अपना हैंड ये कलीरा रब करती है और जिसके ऊपर भी कलीरा गिरता है वो उसकी अब नेक्स्ट फैमिली में उसकी वेडिंग होगी ये मानते हैं, इसीलिए उसमें बहुत मज़ा आता है और ये एक फ़न एलिमेंट भी ऐड करता है। इसके बाद मैया एंड हल्दी CEREMONY, ये आपका इसमें आपका ये एक it's just to ना एक क्लीजिंग CEREMONY है जो सब जगह होता है, कहीं पे उपटन हल्दी तेल चढ़ाना बोलते हैं इसको, तो यही है पंजाबी में इसको maiya ceremony बोलते हैं। Traditionally maiya it's conducted three times which start two days before the wedding day, but अब जो है आपका uh, मतलब many families they go for this ceremony on the morning of the day of wedding, जैसे कि जिस टाइम हल्दी CEREMONY होती है। Maiya ceremony ये शुरुआत होती है रंगोली से, एक रंगोली बनाई जाती है या फिर बनी बनाई भी अब आते हैं तो वो अगर आपका घर में कर रहे हो तो आप ये आंगन या वरांडा में रंगोली बनाते हैं। उसके साथ ही में एक पीढ़ी या चौकी स्टूल रख देते हैं और उसके आगे एक रेक्टेंगुलर वुडन पीस रखा जाता है जिसको फट्टी बोलते हैं। फिर उस जो पीढ़ी या चौकी रखी हुई है उसमें bride और groom जिसका भी हो रहा है वो आता है, वो थाल में मस्टर्ड ऑयल और आपका ये उपटन का सामान जो फ्लोर आटा और बेसन ये होता है उसके बाद जो भी आपकी फ्रेंड्स हैं, सिस्टर्स हैं, वो ग्रास स्टैंड्स लेके ऑयल में डिप करके और वो फिर आपको लगाते हैं और उसके बाद ही इसी की कंटिन्यूएशन में आपका हल्दी हो जाती है, हल्दी CEREMONY. तो ये तेल हल्दी ये सारा कनेक्टेड ही होता है और ये सब जगह होता है, कहीं पे कुछ बोलते हैं, कहीं पे कुछ बोलते हैं इसको। और इसमें आपका जब ये चल रहा होता है तो एक फुलकारी दुपट्टा होता है जो कि चारों तरफ से लोग उसको पकड़ के आपके ऊपर खड़े होते हैं, मतलब bride groom के ऊपर खड़े होते हैं, जिसके कॉर्नर में एक सिक्का भी टाई करा जाता है और उस चुन्नी के नीचे आपका ये CEREMONY चलती रहती है। और इसके बाद जैसे ही ये CEREMONY हो जाती है फिर आपको ये मीठे चावल का एक कॉन्सेप्ट है, वहाँ पे bride और groom को मीठे चावल से मुंह मीठा कराते हैं और उसके बाद जितने भी लोग वहाँ होते हैं सबको वो चावल खिलाया जाता है और वो भी बहुत शुभ माना जाता है। फिर हल्दी के बाद घड़ौली, ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग CEREMONY है। इसमें अगर bride और groom दोनों साइड ये होता है और bride या groom की जो भाभी होती हैं वो और लेडीज़ के साथ जाते हैं टेम्पल या गुरुद्वारे, वहाँ पे जाके पानी लेकर आते हैं, अपने सर पे घड़ा रख के जाते हैं और उसमें पानी लेके आते हैं। रास्ते में खूब वो फोक सॉन्ग्स पंजाबी या गाने आने गाते हुए जाते हैं और जहाँ से जाते हैं दूसरे रास्ते से वापस आना होता है और वो पानी से ही जो bride है या groom है उसकी हल्दी साफ़ होती है और उनको उसी पानी से फिर नहाना होता है। और इसीलिए ये घर ये बहुत इंपॉर्टेंट रिचुअल है, ये बिल्कुल मिस मत करिएगा। तो ये आपके डे टू के मॉर्निंग के रिचुअल्स यानी वेडिंग डे के मॉर्निंग के रिचुअल्स हैं, जिसमें आपका सबसे पहले कंगना पूजा होती है, कंगना बनना होता है, फिर उसके बाद आपका जो ये Chura ceremony, फिर मैया, हल्दी और उसके बाद घड़ौली। फिर groom साइड की CEREMONY स्टार्ट होती है जो होती है sehrabandi. Sehrabandi when the groom has dressed up in his wedding clothes, तो एक पूजा होती है। उसके बाद groom की सिस्टर उसको सेहरा बांधती है and after the completion of sehrabandi जो जितने भी लोग वहाँ पे होते हैं रिलेटिव्स वो उसके groom के तिलक करते हैं, they give cash या गिफ्ट जो भी it's they give as a token of good luck, तो वो वहाँ पे groom को तिलक करते हैं। इसके बाद जो groom की भाभी है वो उसके काजल लगाती है और जिससे कि उसको बुरी नज़र ना लगे और बुरी नज़रों से बचाने के लिए ये CEREMONY होती है। इसके बाद final ceremony at groom's house which is घुड़चढ़ी या घोड़ी चढ़ना, जिसमें जो पहले घोड़ी होती है उसको फीड कराया जाता है, उसको चने की दाल और सब खिला के फिर उसको उसके बाद groom चढ़ता है घोड़ी पे and then the procession starts. उसके बाद जब बारात वेडिंग वेन्यू में पहुंच गई तो बारात welcome होता है और साथ ही में मिलनी CEREMONY होती है। बारात welcome, उसमें जितने भी bride साइड के लोग हैं वो groom, जो bride की मदर है वो groom के तिलक करती है और सारे बारातीज को वो लोग welcome करते हैं। And then the groom's relative they welcome by the bride's corresponding relative. For example की अगर मामा हैं तो वो bride के मामा के साथ उनको मीट एंड ग्रीट होगा, उनको माला एक्सचेंज करना होगा कि दोनों एक दूसरे को पहनाएंगे। और ये आपका सिर्फ गार्लैंड एक्सचेंज करना भी हो सकता है और it can be any gift या कैश, it depends. तो ये मिलनी भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है पूरा आपका वेडिंग का, क्योंकि ये आपका एक फैमिली का एक फॉर्मल इंट्रोडक्शन है एक दूसरे से। इसके बाद वरमाला CEREMONY, फिर वरमाला के बाद वो मंडप पे जाते हैं। उसके बाद मधुपर्क होता है, छोटा सा रिचुअल होता है, कन्यादान, जिसमें फादर जो है वो अपनी, this is the biggest दान बाय फादर, जो अपनी डॉटर का कन्यादान करता है, तो वो आपका होता है। उसके बाद आपके फेरे होते हैं, जब आपके सारे फेरे हो गए उसके बाद फिर मांग भराई और फिर वो मंगलसूत्र पहनाना, ये सारा आपका कंटिन्यूशन में रहता है। इसके बाद जो ब्राइड्स का ब्रदर है, he pours puffed rice into her hands which she and groom offer to the fire और ब्लेसिंग्स लेते हैं। इसके बाद जूता छुपाई, which is again an interesting ritual जो सब जगह होता है, जो कि uh, जो bride की यंगर सिस्टर होती है वो अपने जीजा जी के जूते छुपा के कहीं पे रखती है और वो उसके अगेंस्ट उसको गिफ्ट मिलता है या कैश मिलता है, वो जो भी डिमांड करती है। This is a fun element. इसके बाद विदाई, विदाई तो we all know is the bitter sweet ceremony, जहाँ पे bride को अपना घर छोड़ के, अपनी फैमिली को छोड़ के जाना होता है। And bride throws a handful of rice, एक मुट्ठी भर के राइस जो है वो अपने घर की तरफ फेंकती है। It's a symbolic of a thank you for taking care of her. फिर विदाई के बाद गृह प्रवेश groom के घर में, और इसमें ये पंजाबियों में एक पानी वरना होता है जिसमें कि सास जो है एक उसमें बर्तन में जो पानी होता है वो दोनों की नज़र उतार के और वो सिप करती जाती है, तो उसको पानी वरना भी कहते हैं। तो ये भी CEREMONY होती है। और पोस्ट वेडिंग एक इंपॉर्टेंट रस्म है जिसको हम पग फेरा या फेरा डालना बोलते हैं, कि शादी के बाद जब अपनी ससुराल में आ जाते हैं उसके बाद bride का ब्रदर उसको लेने आता है, फिर वो मायके जाती है, एक रात वहाँ पे स्टे करती है, फिर नेक्स्ट डे वापस आती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट रस्म मानी जाती है ये। और ये रस्म इसलिए होती है कि bride जब पहली बार अपने मायके में जा रही है तो उसको वही इंपॉर्टेंस फील होनी चाहिए। और पंजाबी वेडिंग या Sikh wedding में मोस्टली सारे रिचुअल्स, सारी ट्रेडिशंस कॉमन होते हैं, सिर्फ आपका वेडिंग पार्ट को छोड़ के। The Sikh wedding ceremony, it's called as Anand Karaj and it takes place in Gurdwara instead of wedding या बैंक्वेट हॉल। और वहाँ पे पंजाबी ब्राइडल कपल होता है वो होली बुक जो गुरु ग्रंथ साहिब है उनके फेरे लेते हैं rather than around a fire, जो कि हिंदू वेडिंग में होता है। तो ये आपका एक डिफरेंस है। अदरवाइज आपका काफ़ी कुछ सारी चीज़ें पंजाबी वेडिंग से जितने भी रिचुअल tradition मैंने बताया वो वैसे ही होते हैं। So this is all about Punjabi wedding ceremony. और इसमें मैंने कोई भी रिचुअल या CEREMONY आपको लगता है जो इंपॉर्टेंट है और होना चाहिए और मैंने मिस करा या मैंने नहीं बताया है, तो आप प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, just to help out the viewers, तो उनको भी पता लगना चाहिए। And please don't forget to subscribe my channel, like my video, और अगर आपको लगता है ये वीडियोस किसी के लिए यूज़फुल होंगे तो उनके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। And very soon I will be coming with my next video, जिसमें हम एक डिफरेंट culture के बारे में बात करेंगे, डिफरेंट वेडिंग के बारे में बात करेंगे। So thank you, thank you so much. Keep watching my channel and keep sharing with everyone.